हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल kamboz sir पर। I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में देखने वाले हैं हम class 12 सब्जेक्ट इंग्लिश के वो महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके इस बार Half Yearly क्वेश्चन में क्वेश्चन पेपर में पूछे जाने वाले हैं। तो जितने भी आपके प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो प्लस जो भी आपके इस बार चांसेस हैं क्या ये क्वेश्चन आ सकते हैं, तो सारे हमने आज के इस वीडियो में कवर किए हैं। तो टोटल दो पीडीएफ है जिसमें आपकी एक पीडीएफ है जिसमें आपके दोनों जो बुक हैं आपकी उससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, और एक पीडीएफ जिसमें आपको सारा आपका ग्रामर सेक्शन, राइटिंग और ये सब देखने को मिल जाएगा। तो पहले स्टार्ट करेंगे हम इंपॉर्टेंट जो आपके टेक्स्ट बुक यानी आपके बुक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उससे, और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि जो बच्चे इन पीडीएफ्स को लेना चाहते हैं वो कैसे ले सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस में आप इन आ, सभी पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं, और परचेज वहीं करें जिन बच्चों को बहुत अच्छा स्कोर करना है। बाकी जिन बच्चों को सिर्फ पास होना है, जिनका मकसद सिर्फ है पास होना, तो वो आ, इसी वीडियो में जितने क्वेश्चन बताए जाएंगे उन्हीं को प्रिपेयर करके आप इजीली पास हो सकते हैं। बट जिन बच्चों को बहुत अच्छा स्कोर करना है आप इन पीडीएफ को जरूर परचेज कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं जो कि इस वीडियो में हम मोस्टली क्वेश्चन कवर कर लेंगे, बट कुछ क्वेश्चन रह जाएंगे वो जो बच्चे पीडीएफ परचेज करेंगे उन्हीं को देखने को मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन बच्चों आपकी स्क्रीन पर है, what does the poet see when she look looks outside during her drive to the airport. पहला क्वेश्चन आपके सामने है और आंसर आप यहाँ पे साथ में देखते चलेंगे, क्योंकि आंसर जाएंगे, आंसर पर जाएंगे तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी और ज़्यादा क्वेश्चन कवर नहीं हो पाएंगे। तो मेनली आपने फोकस करना है क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन है, where was the poet where was the poet going, who was sitting beside her in the poem my mother at 66। तो एक आपने ये क्वेश्चन देख लेना है। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, why has the mother been compare to the late winter's moon. और इसके बाद अगला प्रश्न देखना है, what do the parting word of the poet signify in the poem my mother at 66। Question आपका 16 और 18 में पूछा गया है, और जो इससे ऊपर वाला है वो तो आप देख सकते हैं कि लगभग हर साल आपकी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट आपके अगर आप जब क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको उसमें देखने को मिलेगा आपका जो पोएम सेक्शन है वहाँ से आपके क्वेश्चन अलग से बन करके आते हैं। प्रोज या पोएम का आपका कुछ पार्ट दे देंगे, कुछ लाइंस दे देंगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे। तो एक आपने ये क्वेश्चन देख लेना है, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है, तो इसको आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। तीन क्वेश्चन है, तीनों के आंसर आपको यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे आ जाएगा यहाँ पर question, name the poem and the poet, फिर है how are the wars fought, फिर उसके बाद है how according to the poet can man come out of their love from for wars and start living life brothers, इसको आपने देख लेना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what does the poet want all of us to do in the poem keeping quiet, इसको आपने प्रिपेयर कर लेना है। नेक्स्ट है, what does the poet say about fisherman in the poem keeping quiet. चलते हैं नेक्स्ट अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ, what is the saddest sadness that the poet refer refers to in the poem keeping quiet, इसको आपने देख लेना, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका What is the theme of the poem keeping quiet? Question आपका 2009, 17, 22 में पूछा जा चुका है। What will counting up to 12 and keeping still help us achieve? तो ये आपका प्रीवियस Half Yearly में काफ़ी बार क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट फिर से सेम आपको यहाँ पर एक पोएम का जो पार्ट है वो देखने को मिलेगा। इससे रिलेटेड तीन क्वेश्चन बच्चों आपकी स्क्रीन पर है, इसको आपने प्रिपेयर कर लेना है। चलते हैं नेक्स्ट अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन है आपका, what image does the poet use to describe the beautiful bounty of the earth? एक आपने ये देखना है। नेक्स्ट अगला जो प्रश्न है, list the things of beauty mention in the poem a thing of beauty. और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है list the things that cause suffering and pain. Question आपका 1722 और दो हज़ार दस, ग्यारह और पंद्रह में पूछा जा चुका है। सेम फिर यहाँ पे आपको कुछ पोएम का पार्ट पार्ट दे देंगे, लाइंस दी है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछे गए हैं। What is the childish longing that the poet refers to? फिर next second question, why does the poet say that it is in vain? Third है, why do people driving in the cars stop sometimes? तो तीनों के आंसर आप यहाँ बच्चों स्क्रीन पर देख सकते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला है, what was the play of the folk who had put up the road side stand? और ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं 2009, 11, 18, 23 में बच्चों पूछा जा चुका है। या फिर ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको घुमा करके दे देंगे, what was the expectations of the people who had set up the road side stand? तो ये तो हो गए जो पोएम के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब कुछ क्वेश्चंस आपको बता देते हैं इंपॉर्टेंट जो कि आपके आ, आने वाले हैं आपके स्टोरी सेक्शन से। फर्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं द लास्ट लेसन है आपका फर्स्ट चैप्टर, उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what information did Mister Hamel give to the children in the in his class? क्या जानकारी मिस्टर हेमेल ने अपने बच्चों को क्लास में दी? How did Mister Hamel wish his country before the close of the school that day? Mister Hamel ने उस दिन स्कूल बंद होने से पहले अपने देश को किस तरह विश किया वो आपको बताना है यहाँ पर। नेक्स्ट है, what sight did Franz see on his way to school in the lesson the last lesson? Franz ने अपने स्कूल जाने वाले रास्ते में क्या चीज़ देखी वो आपको यहाँ पर बतानी है। What tempted Franz to run away and spend the day out of the doors? वो क्या चीज़ थी जिसने फ्रेंच को मजबूर किया या फिर उसको उत्साहित किया घर से बाहर अपना दिन बिताने का, या क्या किस चीज़ ने मजबूर किया? नेक्स्ट क्वेश्चन है, what makes the city of Firozabad famous? Firozabad शहर को क्या चीज़ फेमस बनाती है, किस चीज़ के कारण फिरोजाबाद फेमस है? 2013 और 22 में प्रश्न है। The trade of glass bangles making makes the city of Firozabad famous, यानी चूड़ी बनाना या चूड़ी का जो कारोबार है, बिजनेस है, वो चीज़ क्या करती है, फिरोजाबाद को फेमस बनाती है। अगला प्रश्न है, what was the full name of Sahib, did he know what it meant?
What did it represent? क्या uh, मतलब uh, साहेब का पूरा नाम क्या था, क्या वो अपने नाम का मतलब जानता था और वो किस चीज़ को प्रदर्शित करता है? तो आपने ये क्वेश्चन देख लेना है। उसका नेक्स्ट और जो अगला इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट और ये आपका लॉन्ग में बच्चों आएगा क्वेश्चन, वो है mention the hazards of working in the glass bangles industry in Firozabad. जो नुकसान है ग्लास बैंगल्स की जो इंडस्ट्री है वहाँ पे क्या क्या नुकसान होते हैं, किस तरह के परेशानियाँ दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, वो आपने यहाँ पर पूरा लॉन्ग में इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन के आंसर को देना है। ठीक है, और पूरा ये लगभग चार से पाँच नंबर का प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा। नेक्स्ट चलते हैं डीप वाटर वाले चैप्टर से क्वेश्चन आपका, how did Douglas overcome his fear of water. 2014, 15, 23 में प्रश्न आ चुका है। डगलस ने कैसे अपने पानी के डर पर विजय प्राप्त की, वो आपको यहाँ पर बताना है इस क्वेश्चन के आंसर में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे सजेशन दे देता हूँ कि अगर आप मान लो कि इंग्लिश आपकी वीक है, आप नहीं पढ़ पा रहे हैं या फिर दिक्कत है ज़्यादा आंसर याद करने में, तो सिंपली आपने क्या करनी है, जितने भी आपके चैप्टर, चाहे वो पोएम है या फिर आपकी स्टोरी वाले चैप्टर हैं, उन सभी के आपने समरी पढ़ लेनी है हिंदी में। और हिंदी में पढ़ लेंगे तो कोशिश करना है आप अपनी टूटी फूटी लैंग्वेज में जैसे भी आप चाहें उसको थोड़ा सा ट्रांसलेट करके अपने शब्दों में उस स्टोरी के आंसर को लिखना है। क्योंकि आप क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा कितने रट लोगे, दस, पंद्रह, बीस, बट क्वेश्चन तो कहीं से भी स्टोरी से बन सकता है। तो आपने क्या करना है, सिंपली स्टोरी के सारे चैप्टर, जो चैप्टर हैं सारे आपके, उनको आपने हिंदी में एक बार पढ़ लेना है। आपको स्टोरी पता रहेगी तो आप थोड़ा सा उसको चेंज करके लिख सकते हैं अपनी लैंग्वेज में। क्वेश्चन आपका, what is the misadventure adventure that William Douglas speaks about, यानी uh, वो क्या मिस एडवेंचर था, अप्रिय घटना थी जो विलियम डगलस, जिसके बारे में विलियम डगलस बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was the crofter so talkative and friendly with the pedlar. जो क्रॉफ्टर था वो आ, मतलब दोस्ताना या फिर बहुत वाचाल जिसको बोलते हैं, बहुत ज़्यादा बोलने वाला, वो पैडलर के साथ इस तरह से बिहेव क्यों कर, कर रहा था, ऐसे क्या रीज़न था जिसके कारण वो बहुत ज़्यादा बोल रहा था उसके साथ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2010, 14, 17, 22 में पूछा गया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, from where did the pedlar get the idea of the world being a rat trap. किस जगह से पैडलर यानी वो जो चूहेदान बेचने वाला था, किस जगह से उसको आ, ये लग गया कि हाँ ये जो पूरा संसार है वो एक चूहेदानी के समान है। तो एक आपने ये क्वेश्चन देख लेना है। अब कुछ क्वेश्चंस आपको आ, बताते हैं ग्रामर सेक्शन के, क्योंकि आ, जो सारे वीडियो काफ़ी लेंथी हो जा रही है, तो कुछ क्वेश्चन आपने ग्रामर सेक्शन वाले देख लेने हैं। अब जैसे पहला आपको ये दे रखा है और ये आपका आएगा एडवर्टाइजमेंट के अंदर, पाँच नंबर का आपका एडवर्टाइजमेंट आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, you are Nikhil Natasha of 91 Lakshmi Nagar New Delhi and wish to let out a portion of your newly built house. आपने कोई एक नया घर बनाया, उसका कुछ हिस्सा आप किराए पर देना चाहते हैं, तो आपने एडवर्टाइजमेंट किस तरह से लिखना है वो आप बच्चों आप सामने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे।
नेक्स्ट आपका ये भी एक आपका एडवर्टाइजमेंट है, अपार्टमेंट वांटेड फॉर ऑफिस, यानी किसी को अपने ऑफिस के लिए एक अपार्टमेंट चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट चाहिए वो आपने अपनी पूरी यहाँ पर भर देनी है। फिर उसके बाद है ये ये भी एडवर्टाइजमेंट के अंदर आएगा, इसको आपने पढ़ लेना है। और इसके बाद ये भी आपका एक एडवर्टाइजमेंट है। उसके बाद फिर ये आपका एक नोटिस आ जाता है। नोटिस किस तरह से लिखना है बच्चों आप, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सारे इंपॉर्टेंट जो भी हैं वो आपको यहाँ पर पीडीएफ में सारे कवर कर दिए गए हैं। अब जो बच्चे पीडीएफ नहीं लेना चाहते, जितने क्वेश्चन हैं हमने आपको यहाँ पर बता दिए हैं, इन सारे क्वेश्चंस को आप प्रिपेयर कर लेंगे तो इनफ हो जाएगा। बाकी जो बच्चे बहुत अच्छा स्कोर करना चाहते हैं वो इन पीडीएफ को परचेस कर लेंगे। कैसे परचेस करना है वो बच्चों आपकी स्क्रीन पर है। सिंपली आपने गूगल में जाना है, सर्च करना है kamboz sir, और दो ऑप्शन आपके पास लेने के लिए। पहला कि आ, पहले मैं आपको इनकी कॉस्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो बच्चे इन पीडीएफ को लेना चाहते हैं, यहाँ पे आपको सामने आपके सामने दोनों पीडीएफ की कॉस्ट आपको शो हो रही होगी, एक फोर्टी फाइव की, एक फोर्टी की है। यहाँ पे इसके आप कॉस्ट देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि आ, जो बच्चे व्हाट्सएप पर डायरेक्ट लेना चाहते हैं वो क्या करेंगे। यहाँ पे आपको हमने व्हाट्सएप नंबर शो कर दिया है। इस व्हाट्सएप नंबर पर आपने मैसेज करना है, आपने अपनी क्लास, सब्जेक्ट और आ, आ, कौन कौन सी पीडीएफ चाहिए, दोनों चाहिए, एक चाहिए, वो आपने हमें कमेंट बॉक्स मतलब व्हाट्सएप पर बता देना है। हम आपको वहाँ पर एक क्यूआर कोड दे देंगे, उस क्यूआर कोड पर जैसे आप पेमेंट करेंगे आपको पीडीएफ आपके व्हाट्सएप नंबर पर ईजिली मिल जाएगी। अब बात करें कि जो बच्चे डायरेक्ट व्हाट्सएप पर ना लेकर के वेबसाइट से लेना चाहते हैं तो सिंपली आपने kamboz sir सर्च करना है, आपके सामने हमारी वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। इस पर क्लिक कर लेना है, आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। थोड़ा सा नीचे स्लाइड करना है, ऑप्शन आपको मिल जाता है top thirty question half yearly, इस पर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने यहाँ पे क्लास के ऑप्शन शो होंगे, तो आपने क्लास ट्वेल्थ पर क्लिक कर लेना है। तो ट्वेल्थ पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट टाइम पर देखेंगे आपको सारे सब्जेक्ट की लिस्ट देखने को मिलेगी, तो आपने अंग्रेजी पर क्लिक कर लेना है। इंग्लिश पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखेंगे आप दोनों पीडीएफ आपको शो होंगी, राइटिंग और टेक्स्ट बुक करके। तो आपको जो भी पीडीएफ लेनी होगी उस पर आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा और इसमें जब आप जिस जो पीडीएफ लेना चाहते हो उसको आपने ऐड टू कार्ट कर लेना है। जैसे हमने यहाँ पे एक पीडीएफ ऐड टू कार्ट की है, उसका नेक्स्ट प्रोसीड टू चेकआउट पर क्लिक कर देना और चेकआउट में क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर अपनी जो भी डिटेल्स मांगी गई है वो आपने भर देना है और यहाँ पे आपने लास्ट टिक करके प्लेस ऑर्डर कर देना है। और इसके बाद जैसे आप पेमेंट करेंगे आपको वहीं पर पाँच से दस सेकंड के अंदर डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोनों स्टेप मैंने आपको बता दी हैं कि जो बच्चे डायरेक्ट व्हाट्सएप पर लेना चाहते हैं वो हमें यहाँ पर व्हाट्सएप पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप डायरेक्ट वेबसाइट से भी पीडीएफ को ले सकते हैं। आई होप बच्चों ये पूरी प्रोसेस या सारे स्टेप अच्छे से समझ गए होंगे। बाकी कोई डाउट कोई क्वेश्चन रहेगा वो आपने हमें कमेंट बॉक्स में या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी कॉन्टैक्ट करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। तो सभी को शुभकामनाएं, बेस्ट विशेज आपके Half Yearly exam के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अदर सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Thank you so much watching for this video.